दोस्तों, जो पति पत्नी अपने बिस्तर पर ये तीन गलतियां करते हैं तो उनको गरीबी अपना शिकार बना लेती है। यहां तक कि पति की नौकरी जाने का खतरा भी बना रहता है। हो जाती है पति की मृत्यु। दोस्तों, रात को जिस बिस्तर पर आप सोते हैं, सुबह अगर अस्त व्यस्त ही छोड़ दिया जाए तो राहु से संबंधित दोष उत्पन्न हो जाते हैं। सुबह सुबह हम कुछ ऐसे ही काम जाने अनजाने में कर बैठते हैं जिसका असर हमारी हेल्थ और आने वाली लाइफ पर पड़ता है। सफल व धनवान होने के लिए रोजमर्रा से जुड़ी कुछ ऐसी गलतियां हैं जिसे करने पर हमें बचना चाहिए। खासकर अगर हम पति पत्नी की बात करें तो बिस्तर पर ऐसी तीन गलतियां हैं जिसे भूलकर भी नहीं करना चाहिए। इससे राहु दोष उत्पन्न हो जाते हैं और पति पत्नी के जीवन में ग्रहण लग जाता है। साथ ही साथ घर, व्यापार, जीवन सब बर्बाद हो जाता है। ससुर सास के साथ संबंध बिगड़ जाते हैं। जेठानी देवरानी में झगड़े होने लगते हैं। मायका भी बेगाना हो जाता है। यहां तक कि पति की मृत्यु भी हो जाती है। दोनों का जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। इसीलिए कमरे में बिस्तर के साथ बेडरूम में ये गलतियां नहीं करना चाहिए। तो आइए जानते हैं उन तीन कामों के बारे में जो आपको अपने बिस्तर पर भूल से भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, हम तो कहेंगे कि किसी भी व्यक्ति को अपने कमरे में तीन गलतियां नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आप देख सकें सबसे पहले वीडियो। दोस्तों, नंबर एक, पति पत्नी को अपने कमरे में गुरुवार के दिन पोछा नहीं लगाना चाहिए। इससे बृहस्पति ग्रह कमजोर हो जाता है, जिसके कारण दोनों के बीच में आपसी प्यार नष्ट हो जाता है। इससे पति पत्नी दोनों एक दूसरे से नफरत करने लगते हैं। यहां तक कि पति किसी गैर औरत के साथ अपने संबंध बना लेता है। पति पत्नी दोनों ही भटक जाते हैं। पति पत्नी के कमरे में झाड़ू पोछा नहीं रखना चाहिए, बहुत ही अशुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि पति पत्नी का कमरा ऐसा होना चाहिए जहां से सुगंध निकलती हो। शादीशुदा महिला का बेड लोहे का नहीं होना चाहिए, बहुत ही अशुभ परिणाम मिलते हैं। दोस्तों, नंबर दो, पति पत्नी को अपने बिस्तर पर मांस मछली बैठकर नहीं खाना चाहिए। साथ ही साथ खाना भी नहीं खाना चाहिए। चाय वगैरह भी बिस्तर पर बैठकर नहीं पीनी चाहिए। अक्सर लोग बिस्तर पर बैठकर चाय पीते हैं, खाना खाते हैं, जो कि इससे राहु दोष उत्पन्न हो जाते हैं। वेदों के अनुसार तथा आयुर्वेद के अनुसार इससे बिस्तर मैला हो जाता है। पति पत्नी का जीवन गंदा हो जाता है, अशुभ हो जाता है, वैवाहिक जीवन बर्बाद हो जाता है। jyotish Shastra के अनुसार इसे बहुत ही अशुभ माना जाता है। यहां तक कि आपके पति का व्यापार भी धीरे धीरे नष्ट होने लगता है। जितना जल्दी हो सके इस आदत को पति पत्नी अपने बेडरूम में करना छोड़ दें।
आप चाहें तो कमरे में टेबल पर खाना खा सकते हैं, लेकिन बिस्तर पर नहीं। इससे शनि महाराज क्रोधित हो जाते हैं और दोनों के जीवन में ग्रहण लग जाता है। पति पत्नी के कमरे में बेड के नीचे चप्पल वगैरह नहीं रखना चाहिए। बेड के बॉक्स में चाकू छुरी नहीं रखना चाहिए। इससे दोनों का जीवन नरक बन जाता है। आपसी प्यार फीका पड़ जाता है। दोस्तों नंबर तीन, सुबह में बिस्तर उलट पुलट हो जाना। कुछ लोग सुबह उठने के बाद अपना बिस्तर ऐसे ही छोड़ देते हैं जो दिन भर ऐसे ही पड़ा रहता है। jyotish Shastra के अनुसार इससे राहु से संबंधित अत्यंत महाविनाशकारी दोष बढ़ते हैं। साथ ही साथ इससे हेल्थ और पैसों से जुड़ी परेशानी भी उत्पन्न होती है। ऐसे मनुष्य का पीछा राहु केतु नहीं छोड़ते। इसीलिए अगर आपको तरक्की करना है तो सुबह में अपना बिस्तर जरूर समेट दें। गंदा बिस्तर अशुभ ही नहीं माना जाता, बल्कि यह मनुष्य के गंदे होने की निशानी है, क्योंकि कुत्ता भी अपनी पूंछ को झटक कर बैठता है। साफ करके ही कुत्ता अपने आसन पर बैठता है। आप तो फिर भी एक इंसान हैं, इसीलिए बिस्तर से उठने के बाद बिस्तर जरूर समेट दें। बिस्तर की चादर अस्त व्यस्त ना छोड़ें, इससे आप हमेशा के लिए बर्बाद हो सकते हैं। दोस्तों नंबर चार, Vastu Shastra के अनुसार पति पत्नी जहां पर सोते हैं, यानी कि अपने बिस्तर पर, उस बिस्तर पर पड़ी बेडशीट और तकिए में लगे कवर हर हफ्ते में धोना चाहिए और साफ स्वच्छ बेडशीट का इस्तेमाल ही करना चाहिए। और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके ऊपर शनि की क्रूर दृष्टि पड़ सकती है। ऐसे में आपका बर्बाद होने का खतरा बना रहता है। तकिए के नीचे दो इलायची रखकर सोने से और सुबह में एक इलायची पति को खिला दें और दूसरी आप खा लें, दोनों में प्यार बढ़ जाएगा। दुनिया की कोई भी ताकत आपको अलग नहीं कर सकती है। धीरे-धीरे सकारात्मकता का संचार होने लगता है। आपके जीवन में सुख समृद्धि वास करने लगती है। ऐसा आप हफ्ते में दो बार जरूर करें। इलायची प्यार का प्रतीक मानी गई है। घर में धन का वास होने लगता है। दोस्तों नंबर पांच, चाहे कुछ भी हो जाए, पति पत्नी के कमरे में किसी गैर पुरुष को प्रवेश नहीं करना चाहिए। बहुत ही अशुभ माना जाता है। इससे हमेशा के लिए पति पत्नी के जीवन में दूरियां उत्पन्न हो सकती हैं, तलाक हो सकती है। पति पत्नी के जीवन में किसी दूसरे का प्रवेश हो सकता है, जो कि घोर अनर्थ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार पति पत्नी का कमरा बहुत ही पवित्र माना जाता है। इसमें जूते चप्पल लेकर प्रवेश नहीं करना चाहिए। जूते चप्पल में जो नकारात्मकता होती है, इसके कारण बंद कमरे में पति पत्नी के जीवन में ग्रहण लग सकता है। यहाँ तक कि ज्यादा समय के लिए परिवार के किसी भी सदस्य को पति पत्नी के कमरे में कभी नहीं जाना चाहिए, जो कि शास्त्रों के अनुसार हम आपको बता रहे हैं। इससे दोनों के बीच में दूरियां बढ़ जाती हैं। साथ ही साथ पति पत्नी को अपने कमरे में बाहर जाते समय ताला जरूर लगा देना चाहिए। दोस्तों नंबर छह, पति पत्नी को अपने कमरे में हिंसक जानवर देवी देवताओं की तस्वीरें, अपने पूर्वजों की तस्वीरें भूल कर भी कमरे में नहीं लगानी चाहिए। इससे नकारात्मकता और बढ़ जाती है। पति पत्नी में मार काट होने लगती है, झगड़े होने लगते हैं। पति पत्नी में जब नकारात्मकता बढ़ जाती है, तब ऐसे में सास ससुर से रिश्ते भी बिगड़ जाते हैं, मायका भी बेगाना हो जाता है। इसीलिए नकारात्मकता को कभी अपने ऊपर हावी ना होने दें। पति पत्नी भूलकर भी कोई भी ऐसे चित्र अपने कमरे में ना लगाएं जिससे दोनों में दूरियां बढ़ जाएं। पति पत्नी को अपने कमरे में हमेशा हंसों का जोड़ा, मोर पंख का जोड़ा, प्यार भरे कपल्स आदि चित्रों को ही लगाना चाहिए। इससे दोनों के बीच में कभी दूरियां नहीं आती, बल्कि और प्यार बढ़ जाता है। सकारात्मकता का होता है संचार। दोस्तों नंबर सात, पति पत्नी को अपने कमरे में कौन सी दिशा में सोना चाहिए जिससे कि कभी झगड़े ना हो? आइए जानते हैं। Vastu Shastra के अनुसार पति पत्नी को या किसी भी व्यक्ति को सोते समय अपने सिर का हिस्सा दक्षिण दिशा या पूरब दिशा की ओर रखकर सोना चाहिए, यानी हमारे पैर उत्तर और पश्चिम दिशा की ओर होने चाहिए। इससे आपसी प्यार बढ़ता है, सुख की प्राप्ति होती है। ये लाभदायक स्थिति फायदेमंद होती है, कई सुखों से भरी होती है। गलत दिशा में किसी को भी नहीं सोना चाहिए। गलत दिशा में सोना मतलब जल्दी मृत्यु को प्राप्त करना माना गया है। गलत दिशा में सोने से आप चाहे कुछ भी कर लो, बर्बादी ही आती है। दोस्तों नंबर आठ, रात में पत्नी से प्यार करना है जरूरी। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस घर में पति पत्नी आपस में प्रेम करते हैं, जो पति अपनी पत्नी की हर इच्छा पूरी करता है, तो ऐसे घर में सदैव लक्ष्मी का वास होता है। जहां पर पति परमेश्वर अपनी पत्नी को प्रेम नहीं करता, तो वहां पर कभी भी लक्ष्मी वास नहीं करती। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि पति पत्नी को रात के समय प्यार अवश्य करना चाहिए। अगर दोनों में किसी बात को लेकर झगड़े हैं तो आपस में सुलझा लेना चाहिए। दोनों में से किसी एक को प्यार में पिघल जाना चाहिए। इस बात का ढिंडोरा बाहर नहीं पीटना चाहिए और रात के समय पति पत्नी को संभोग हर हाल में कर लेना चाहिए। इससे रिश्ते मजबूत होते हैं। पत्नी को प्यार करने से पति की आयु लंबी होती है। पत्नी को बात बात पर सुनाना नहीं चाहिए, बल्कि पत्नी से प्रेम करना चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है। धन सुख, धन दौलत, ऐश्वर्य बढ़ता है। पत्नी को हमेशा खुश रखना चाहिए। पत्नी जहां पर रोती है तो उस घर का सदैव विनाश ही होता है, बर्बादी ही आती है। ऐसा कभी ना होने दें। दोस्तों नंबर नौ, वास्तु के अनुसार बेडरूम में आईना नहीं होना चाहिए। यदि है तो सोते समय उसे ढककर सोएं। पति पत्नी के कमरे का रंग सफेद कभी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका जीवन बेरंग हो सकता है। दीवारों का रंग हमेशा हरा, गुलाबी, लाल, पीला, आसमानी रंग अच्छा प्रभाव डालता है।
एक स्त्री को अपने कमरे में अपने पति के बगैर बाल खुले नहीं रखना चाहिए, बहुत ही अशुभ माना जाता है। इस बात को स्वयं माता सीता ने कहा था, पति के बगैर अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए। जो महिला अपने पति के साथ शॉपिंग करती है उसका वैवाहिक जीवन सफल माना जाता है। पति के बगैर बार बार मायके नहीं जाना चाहिए, अच्छा नहीं माना जाता। दोस्तों नंबर दस, किसी भी महिला को शादी होने के बाद मायके से भगवान गणेश की मूर्ति अपने ससुराल में लेकर नहीं जाना चाहिए, इससे अनर्थ हो जाता है। मायके की सारी सुख समृद्धि नष्ट हो जाती है। ऐसा कोई भी महिला ना करे। दोस्तों नंबर ग्यारह, आचार्य चाणक्य कहते हैं, किसी भी विवाहित स्त्री को अपने पति से ज्यादा समय के लिए दूर नहीं रहना चाहिए। ऐसा करने से उसे समाज में बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अधिक देर तक विवाहित महिला को दूसरे के घर नहीं रुकना चाहिए। इससे पति पत्नी में दूरियां पैदा हो सकती हैं। पति को आपसे नफरत हो सकती है। सुहागिन महिला को अपने पति की कोई भी सुहाग की चीज कभी किसी पराई स्त्री को नहीं देना चाहिए। इससे दोनों के बीच में दूरियां पैदा हो सकती हैं। आपका पति पराई स्त्री की ओर आकर्षित हो सकता है। ऐसा गलत काम ना करें। दोस्तों, अगर आप अखंड सौभाग्यवती का वरदान प्राप्त करना चाहते हैं तो सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता पार्वती। माता पार्वती हमेशा आपका सुहाग सलामत रखे। माता रानी के लिए एक लाइक तो बनता है।